जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल नंबर वन classes में आपका स्वागत है। आज हम एसबीटी बिहार के मैथमेटिक्स वन का यूनिट नंबर थ्री स्टार्ट करने जा रहे हैं। जिस तरह से आपका पहला यूनिट जो कि ट्रिगोनोमेट्री था उसको हमने जो है सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया है और हम स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप मैथमेटिक्स वन के प्लेलिस्ट में जाएंगे और वहां पर आपको ट्रिगो का पूरा पूरी वीडियो मिल जाएगा। सो, पहला यूनिट कंप्लीट करने के बाद दूसरा यूनिट जो है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है। सो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो हम लास्ट में टीच करेंगे, लेकिन हम जो है तीसरा यूनिट में आते हैं जो कि अलजबरा है। सो अलजबरा में हमें पढ़ना है complex number, partial fraction, permutation and combination, binomial theorem, determinant and matrices. Partial fraction, permutation and combination, binomial theorem, determinant and matrices. ये जो है मैंने पिछला बैच को पढ़ाया था। हम जो है सारे वीडियो को हम प्लेलिस्ट में ऐड कर देंगे, अर्थात जब ये वीडियो आप देखिएगा तो प्लेलिस्ट में ज़रूर जाकर देखिएगा, वहाँ पर आपको सारा टॉपिक मिल जाएगा, अर्थात Partial Fraction का पूरा video lecture, permutation and combination का पूरा वीडियो लेक्चर, बाइनोमियल थ्योरम का पूरा video lecture and determinant and matrices का पूरा वीडियो लेक्चर। यानी कि लगभग यूनिट नंबर थ्री में जो है केवल और केवल बच जाएगा कॉम्प्लेक्स नंबर, उसको जो है हम जल्द ही ख़त्म करेंगे। इस तरह से जो मैथमेटिक्स वन है वो हम आपको with in the one month यानी कि एक महीना के अंदर में हम मैथमेटिक्स वन का पूरा पूरी सिलेबस का वीडियो जो है आपको नंबर वन classes पे मिल जाएगा। अगर आपको सर्च नहीं करने आता है तो आप हमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं ताकि हम आपको बता सकें कि किस तरह से प्लेलिस्ट में सर्च करना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं Partial Fraction. सो <clears throat> मेरे प्रिय छात्रों, Partial Fraction बहुत ही आसान टॉपिक है। अगर आप मैथमेटिक्स वन में देखें तो सबसे आसान जो टॉपिक है वो है Partial Fraction. पिछला जो सिलेबस था वो Partial Fraction केवल एक यूनिट में जो है पाया जाता था, लेकिन इस बार के सिलेबस में ये जो है टॉपिक वाइज दिया गया है, अर्थात यूनिट थ्री में जो है Partial Fraction को रखा गया है। इसके अंदर में बहुत सारे टॉपिक हैं। पिछला जो हमारा ओल्ड सिलेबस था उसमें Partial Fraction अलग था, डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिसेस अलग था, आपका बाइनोमियल थ्योरम अलग था, कॉम्प्लेक्स नंबर अलग था। लेकिन इस बार के सिलेबस में सभी को एक ही अर्थात अलजेब्रा में जो है इसको रखा गया है। सो Partial Fraction क्या होता है मेरे प्रिय छात्रों?
Partial Fraction को समझने से पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं ताकि आप अच्छी रीति से समझ जाएं कि Partial Fraction होता क्या है। मान लीजिए मेरे पास एक रेशनल फ्रैक्शन है वन बाई टू। मान लीजिए जो है मेरे पास एक रेशनल फ्रैक्शन है, ठीक है। रेशनल फ्रैक्शन किसको बोलते हैं? जो p by Q के फॉर्म में होता है। देखिए, देखिएगा मेरे प्रिय छात्रों, जो p by Q के फॉर्म में होता है, जहां पर q not equal to zero होता है, ठीक है, q not equal to zero होता है, उसको हम बोलते हैं रेशनल फ्रैक्शन। तो जहां पर रेशनल फ्रैक्शन है आपका वन बाई टू, तो इस वन बाई टू को मैं क्या इस तरह भी लिख सकता हूं, one by four plus one by four, ठीक है। देखिए आपका जो है सिंगल रेशनल फ्रैक्शन है वन बाई टू, इसको हमने जो है दो रेशनल फ्रैक्शन में जो है समेशन ऑफ दो रेशनल फ्रैक्शन में हमने लिखा, यानी कि वन बाई टू को one by four plus one by four भी लिखा जा सकता है। अगर आप one by four plus one by four को जोड़िएगा तो वन बाई टू ही आएगा। तो इसी को हम बोलते हैं Partial Fraction। इसको हम क्या बोलते हैं? Partial Fraction। जैसे कि आप डिफिनीशन को समझिएगा, definition of partial fraction, to express a single rational fraction, to express a single rational fraction. जैसे कि मान लीजिए वन बाई टू क्या है? सिंगल रेशनल फ्रैक्शन है। सिंगल कहने का मतलब अकेला जो है p by Q के ब-, पी बाई क्यू के फॉर्म में है और अकेला जो है रेशनल फ्रैक्शन है, ठीक है। Into sum of two, sum of two और more number of fraction is called partial fraction. तो हमने जो है वन बाई टू को यहाँ पर जो है सम ऑफ टू, यहाँ पर जो है दो रेशनल फ्रैक्शन के टर्म में हमने इसको लिखा है, जैसे कि one by four plus one by four. तो इसको हम क्या बोलेंगे? Partial Fraction बोलेंगे। फिर से हम डिफिनीशन को समझते हैं ताकि आपके माइंड में अच्छी रीति से, आ, समा जाए, घुस जाए। तो देखिएगा, to express a single rational fraction मतलब कि जैसे कि मान लीजिए वन बाई टू है, ये क्या है? सिंगल रेशनल फ्रैक्शन है, इनटू सम ऑफ, सम का मतलब जोड़ना, ठीक है, सम ऑफ टू और मोर नंबर ऑफ फ्रैक्शन। तो हम वन बाई टू को हमने जो है अभी केवल दो जो है rational fraction, sum of two rational fraction में लिखा है, इसको हम तीन बार भी लिख सकते हैं कोई नंबर को जोड़ के। तो फिलहाल जो हमने दो लिखा है तो ये भी रेस-, आपका क्या हो गया? Partial Fraction हो गया। जैसे कि एक, एक एग्जाम्पल समझते हैं, यहाँ पर है two x plus x square minus one divided by x into x square minus one. तो इसको जो है ये जो है सिंगल रेशनल फ्रैक्शन है, ठीक है, क्या है? सिंगल रेशनल फ्रैक्शन है। इसको जो है दिख-, देखिएगा कि किस तरह से इसको तोड़कर लिखा जा सकता है। One by x plus One divided by x minus one minus one divided by x plus one. तो यहाँ पर जो है सिंगल रेशनल फ्रैक्शन को सम ऑफ टू और मोर नंबर ऑफ फ्रैक्शन में लिखा गया है। तो ये जो है आपका क्या कहलाएगा, ये जो है आपका Partial Fraction कहलाएगा, ठीक है। अब Partial Fraction किस तरह से बनाते हैं उसको हम वीडियो में आगे बताएंगे, इसको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो है आपका इंट्रोडक्शन ऑफ Partial Fraction है, इसलिए ध्यान से समझिएगा ताकि आगे के वीडियो में आपको दिक्कत ना हो। अब हम बात करते हैं कि Proper Fraction क्या होता है, Improper Fraction क्या होता है, क्योंकि जब कभी भी आप Partial Fraction के क्वेश्चन को सोल्व करने जाइएगा तो सबसे पहले क्वेश्चन आपको चेक करना है कि Proper Fraction में है कि Improper Fraction में है। ध्यान से सुनिएगा, Partial Fraction के क्वेश्चन को बनाने से पहले सबसे पहले हमको चेक करना है कि Proper Fraction में है कि Improper Fraction में है। अब Proper Fraction क्या होता है, देखिए Proper Fraction को समझने के लिए मान लीजिए यहाँ पर जो है p by q के फॉर्म में लिखे हैं तो सबको मालूम है कि ऊपर वालों को अंश बोलते हैं, नीचे वाला को हर बोलते हैं। अगर आप इंग्लिश मीडियम से होंगे तो ऊपर वालों को न्यूमिनेटर बोलते थे, नीचे वाले को डिनोमिनेटर बोलते थे, ठीक है। यानी कि ऊपर वाला क्या हो गया, न्यूमिनेटर, नीचे वाला डिनोमिनेटर, ऊपर वाला अंश, नीचे वाला हर। Proper Fraction क्या बोलते हैं, मान लीजिए आपको हम समझाने के लिए एक जो है हम एग्जाम्पल को लेते हैं ताकि अच्छी रीति से आपको समझ में आ जाए, ठीक है। मान लीजिए आपके पास एक रेशनल फ्रैक्शन है p by q के रूप में, ठीक है। P by q क्या है, रेशनल फ्रैक्शन है। तो ऊपर वालों को हम जो है न्यूमिनेटर बोलते हैं, यानी कि एन एक्स हमने मान लिया, और नीचे वालों को डिनोमिनेटर मान लिया डी एक्स, ठीक है। एन का मतलब न्यूमिनेटर, एक्स का मतलब कुछ भी होगा न्यूमिनेटर में, और डी का मतलब डिनोमिनेटर नीचे में जो है एक्स के फॉर्म में चाहे किसी भी फॉर्म में हो सकता है। तो Proper Fraction किसको बोलते हैं, ये rational fraction n by d यानी कि n x by d x is called proper fraction if the degree of numerator that is n x is less than degree of denominator that is d x. देखिए सबसे पहले डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर क्या होता है, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर क्या होता है। जैसे कि आप एग्जांपल को समझिएगा, six x plus twenty seven divided by three x cube minus nine x. Degree of numerator कहने का मतलब ऊपर का जो वैल्यू दिया हुआ है उसमें मैक्सिमम पावर क्या है, ठीक है, मैक्सिमम पावर क्या है। जैसे कि अगर हम पूछें सिक्स एक्स प्लस ट्वेंटी सेवन इसका डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर कितना है, तो आप बोलिएगा इसका डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है वन है, क्योंकि मैक्सिमम पावर क्या है, वन है। अगर हम पूछें नीचे वाले में डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर क्या है, तो यहाँ पर जो है मैक्सिमम पावर कितना है, थ्री है, तो ये जो है थ्री हो गया, ठीक है। अब डिफिनीशन को समझते हैं। ए रेशनल फ्रैक्शन मान लीजिए n x divided by d x है, is called proper fraction if, ठीक है, आपका डिफिनीशन यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है, if the degree of numerator that is n x is less than the degree of denominator. अब बताइए कि ऊपर वाला छोटा है कि नहीं छोटा है।
ऊपर वाला जो डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर है वन है और डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर जो है थ्री है, यानी कि जब वैल्यू जो है डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है छोटा होगा डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से, ठीक है। यहाँ पर भी हम लिख देते हैं डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है छोटा होगा डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से, तो उसको हम क्या बोलेंगे, Proper Fraction बोलेंगे। जैसे कि ऊपर में जो है डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर वन है और डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर जो है थ्री है, तो ये जो है Proper Fraction का क्वेश्चन है। अगर Proper Fraction का क्वेश्चन है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट जिस तरह से हम Partial Fraction निकालते हैं उस मेथड को लगाकर आप Partial Fraction निकाल सकते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन जो है इनप्रॉपर का रहे तो उसको प्रॉपर में चेंज करना है। सबसे पहले हम समझेंगे कि improper Fraction क्या होता है। Improper Fraction के लिए हमने डिफिनीशन नहीं लिखा है, आप इस तरह से बनाकर लिख सकते हैं। A rational fraction n x divided by d x is called improper fraction. जहां पर प्रॉपर है वहां पर इनप्रॉपर हो जाएगा। Improper fraction if the degree of numerator n x is, जहां पर लेस देन है, यहां पर जो है लेस देन के बदला में ग्रेटर देन हो जाएगा, greater than the degree of denominator. जैसे कि यहां पर जो है हमने समझाया है, अगर डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है ग्रेटर देन या इक्वल टू होगा डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से, तो उसको हम क्या बोलेंगे, Improper Fraction बोलेंगे, ठीक है। अगर आपको Proper Fraction का डिफिनीशन आता है तो इनप्रॉपर का आप अपने से लिख सकते हैं, ठीक है। जहां पर लेस देन है वहां पर ग्रेटर देन हो जाएगा, जहां पर Proper Fraction है वहां पर Improper Fraction हो जाएगा, बस यही चेंज होगा। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं, six x cube plus five x square minus seven. अगर हम पूछे कि ऊपर में अर्थात अंश में डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर क्या है, तो यहाँ पर आप बोलिएगा सर डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है थ्री है। चलिए बहुत अच्छी बात। नीचे में अगर हम पूछे अर्थात हर में डिनोमिनेटर में डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर कितना है, तो यहाँ पर बोलिएगा सर मैक्सिमम पावर जो है दो है, इसलिए डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर दो है। तो यहाँ पर जो है तीन जो है अर्थात डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर जो है बड़ा है, ठीक है, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से, तो इसको हम बोलेंगे Improper Fraction. अगर दोनों के दोनों बराबर भी हो जाए तो उसको भी हम लोग बोलेंगे Improper Fraction. मान लीजिए ये क्वेश्चन है six x cube plus five x square minus seven divide by यहाँ पर थ्री एक्स क्यू अगर हम कर दें minus two x minus one, तो ये भी जो है यहाँ पर थ्री है, ऊपर में भी थ्री है और नीचे में भी थ्री है, अर्थात इक्वल भी हो जाएगा, तो इसको हम बोलेंगे Improper Fraction, ठीक है। तो सबसे पहले हमने बताया कि Partial Fraction क्या होता है, उसके बाद हमने बताया कि Proper Fraction क्या होता है, Improper Fraction क्या होता है। अभी आपके मन में सवाल उठता है कि सर Improper Fraction रहेगा तो क्वेश्चन को कैसे सॉल्यूशन करना है।
सबसे पहले तो क्वेश्चन अगर Proper Fraction का है तो टेंशन नहीं लेना है, डायरेक्ट मेथड में जो है आपको चले जाना है Partial Fraction का। अगर इम्प्रॉपर रहेगा तो सबसे पहले इसको प्रॉपर बनाना है। अब हम देखने जाते हैं कि इम्प्रॉपर क्वेश्चन को प्रॉपर में किस तरह से हम कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए हम यहाँ पर जो है आपको इरेज करेंगे और इस improper Fraction को हम Proper Fraction में बनाएंगे। तो सबसे पहले आप इसको लिख लीजिए, उसके बाद हम इसको इरेज करके इस क्वेश्चन को यहाँ लिखेंगे और इस इम्प्रॉपर को हम प्रॉपर में बनाएंगे। अब हम देखेंगे कि किस तरह से improper Fraction को Proper Fraction में चेंज करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन है, ये जो है improper Fraction का क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो है डिवाइड करना है। क्या करना है? डिवाइड करना है। जैसे कि मान लीजिए three x square minus two x minus one divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा six x cube plus five x square minus seven. आप जो है, अ, नाइन्थ टेंथ में आपने डिवाइड करने के लिए सीखा होगा। सो, सबसे पहले किस तरह से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर छः है, यहाँ पर तीन है, यानी कि तीन दूनी छः, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स क्यूब है, यानी कि टू एक्स होगा। सो टू एक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो दो तिया छः एक्स क्यूब हो जाएगा, उसके बाद माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद माइनस टू एक्स हो जाएगा। देखिए किस तरह से डिवाइड करना है, आपने नाइन्थ टेंथ में सीख के आया है, इसलिए हम उतना आपको फोकस नहीं करेंगे। सबसे पहले तो हमने जो है डिनोमिनेटर को यहाँ लिखा और न्यूमरेटर को यहाँ लिखा और हम डिवाइड कर रहे हैं तो दो टू एक्स से अगर हम डिवाइड कर रहे हैं मल्टीप्लाई करके तो इस तरह से आया। उसके बाद साइन को चेंज करते हैं, यानी यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस, यहाँ माइनस है तो प्लस, तो क्या आ जाएगा, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और पाँच चार नौ, यानी कि नाइन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, उसके बाद प्लस टू एक्स आ जाएगा और यहाँ जो माइनस सेवन था वो आ जाएगा। अब कितना बार में जाएगा, तो तीन बार में जाएगा, तो यहाँ पर जो है प्लस थ्री लिखते हैं तो आपका हो जाएगा तीन तीन नौ एक्स स्क्वायर, उसके बाद माइनस, माइनस कितना हो जाएगा सिक्स एक्स हो जाएगा, उसके बाद माइनस थ्री हो जाएगा। सो यहाँ पर जो है साइन चेंज करेंगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद ये प्लस हो जाएगा तो एट एक्स हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर जो है माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको किस तरह से लिखेंगे, अब जो है Proper Fraction जो है किस तरह से होगा देखिएगा, ठीक है। Proper Fraction, so improper Fraction जो है Proper Fraction में चेंज हो गया, इसको इस तरह से लिखा जा सकता है two x plus three, two x plus three, उसके बाद plus eight x minus four divided by ये आपका लिखा जाएगा, यानी कि three x square minus two x और उसके बाद जो है माइनस वन, ठीक है। तो ये जो है आपका चेंज हो चुका है, ठीक है। इसको हम सो, सबसे पहले हम यहाँ पर वाला लिखेंगे टू एक्स प्लस थ्री, उसके बाद प्लस का साइन देंगे एट एक्स माइनस फोर, उसके बाद यहाँ वाला लिखेंगे three x square minus two x minus one. तो इस तरह से हमने इन Proper Fraction को हमने Proper Fraction में चेंज कर दिया है, ठीक है। अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ Partial Fraction। देखिए टाइप्स ऑफ Partial Fraction में टोटल चार होता है, हमने यहाँ पर तीन लिखा है, चौथा जो हम आपको बताएंगे। सो, देखिए सबसे पहले टाइप्स ऑफ Partial Fraction को समझने से पहले यहाँ पर देखिएगा पहला टाइप क्या है, when the factor of denominator are all linear and non repeating. सबसे पहले तो आपको डिनोमिनेटर और नोमिनेटर क्या होता है ये समझना पड़ेगा। So types of Partial Fraction ये जो है इसको बांटा गया है डिनोमिनेटर के आधार पर, ठीक है। तो पहला Partial Fraction का क्या टाइप है, when the factor of denominator are all linear, ठीक है। लीनियर किसको बोलते हैं, वैसा इक्वेशन जिसमें पावर केवल एक ही होगा उसको हम बोलते हैं लीनियर इक्वेशन, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए x minus three, x minus four, ये क्या है, लीनियर है, ठीक है। एंड नॉन रिपीटिंग, रिपीटिंग वो नहीं करना चाहिए, यानी कि रिपीट नहीं करना चाहिए। जैसे कि देखिए x minus three, x minus four, ठीक है। हमको तो सबसे पहले डिनोमिनेटर से काम है, तो when the factor of denominator are linear, तो लीनियर है, x minus three क्या है, लीनियर इक्वेशन है, x minus four क्या है, लीनियर इक्वेशन है। एंड नॉन रिपीटिंग, यहाँ पर जो है x minus three एक ही बार आया है और x minus four एक ही बार आया है, तो ये नॉन रिपीटिंग हो गया। सो इस तरह का क्वेश्चन रहेगा तो उसको हम टाइप वन का Partial Fraction का क्वेश्चन बोलेंगे। टाइप वन समझ में आ गया। अब हम चलते हैं टाइप टू। तो टाइप टू क्या होता है, when the factor of denominator are linear but some are repeated, ठीक है। टाइप वन में जो है नॉन रिपीटेड था और टाइप टू में जो है कुछ फैक्टर जो है रिपीटेड फैक्टर होगा। ध्यान से देखिएगा, when the factor of denominator are all linear, मतलब लीनियर ही रहेगा बट सम आर रिपीटेड। जैसे देखिएगा डिनोमिनेटर को देखिएगा, ठीक है, यहां पर जो है x minus one का होल स्क्वायर है, तो ये जो है रिपीट कर रहा है, ठीक है। x minus one एक बार आया, फिर x minus one एक बार आया, स्क्वायर कहने का मतलब दो बार है, ठीक है। तो ये तो x minus three ये लीनियर भी है, x minus one linear है बट रिपीटेड है, ठीक है। तो इसको हम टाइप टू का प्रॉब्लम बोलेंगे। पहला में जो है डिनोमिनेटर जो है केवल लीनियर रहेगा और नोट रिपीटेड रहेगा, तो उसको टाइप वन बोलेंगे। टाइप टू किसको बोलेंगे, जब डिनोमिनेटर जो है लीनियर रहेगा लेकिन कुछ जो है उसमें से रिपीटेड फैक्टर रहेगा, उसको हम बोलेंगे टाइप टू का problem. Type one type two clear हो गया। अब हम आते हैं टाइप थ्री का प्रॉब्लम, ठीक है। When the factor of denominator are quadratic, ठीक है, तो क्वाड्रेटिक क्या होता है एंड नॉन रिपीटेड। सबसे पहले पहला में जो है, पहला और दूसरा में जो है हमें लीनियर फैक्टर था। लीनियर फैक्टर कहने का मतलब जैसे कि x minus three, x minus four, यानी कि केवल एक ही पावर है। जैसे x का पावर क्या है, वन है, x का पावर क्या है, वन है, तो इसको हम बोलते हैं लीनियर। ठीक है, जिसमें एक पावर होगा उसको हम बोलते हैं लीनियर। लेकिन थर्ड नंबर का जो टाइप है, जब डिनोमिनेटर जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन रहेगा। क्वाड्रेटिक कहने का मतलब उसका पावर जो है दो होगा, पावर क्या होगा, दो होगा, तो उसको हम बोलते हैं quadratic equation and non repeated. तो थर्ड में किसको बोलेंगे, जब डिनोमिनेटर जो है क्वाड्रेटिक रहेगा और नॉन रिपीटेड रहेगा। जैसे कि देखिए डिनोमिनेटर को देखिए, x प्लस थ्री ये जो है लीनियर इक्वेशन है, और ये जो एक्स स्क्वायर प्लस वन है ये जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये कौन सा इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो फैक्टर जो है, फैक्टर ऑफ डिनोमिनेटर जो है एक जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो इसको हम टाइप थ्री में मानेंगे, और नॉन रिपीटेड है यानी कि कोई भी जो है रिपीटेशन नहीं है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, टाइप थ्री का प्रॉब्लम। टाइप फोर में क्या होगा, मान लीजिए इसी क्वेश्चन को nine x minus seven divided by x plus three into x square plus one का अगर हम होल स्क्वायर भी होल स्क्वायर कर देंगे तो ये जो है टाइप फोर का प्रॉब्लम होगा। यानी कि टाइप फोर क्या होगा, when the factor of denominator are quadratic but some are repeated. तो यहाँ पर देखिए क्वाड्रेटिक है लेकिन एक जो है रिपीटेड फैक्टर है। जैसे देखिए x प्लस थ्री ये जो है लीनियर है, लेकिन एक्स स्क्वायर प्लस वन जो है क्वाड्रेटिक है और एक जो है रिपीटेड फैक्टर है। ठीक है, यानी कि कुछ जो है रिपीटेड है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, टाइप फोर बोलेंगे। ठीक है, टाइप फोर किसको बोलेंगे, when the factor of denominator are quadratic but some repeated, तो टाइप फोर का प्रॉब्लम आएगा। तो Partial Fraction में आपको type one, type two, type three, type four हर एक टाइप पर आपको दो दो प्रॉब्लम देंगे ताकि आपको सारा डॉट क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Partial Fraction बनाने से पहले सबसे पहले आपको प्रॉपर है कि इनप्रॉपर है उसको चेक करना है। अगर इनप्रॉपर रहेगा तो प्रॉपर में बदलना है। प्रॉपर में बदलने के लिए ये जो है आपका स्टेप्स है। ठीक है, आपको यानी डिवाइड करना है। दूसरी बात, आपको टाइप देखना है कौन सा टाइप का प्रॉब्लम है, टाइप वन का प्रॉब्लम है, टाइप टू का प्रॉब्लम है, टाइप थ्री का प्रॉब्लम है कि टाइप फोर का प्रॉब्लम है। अगर ये दो चीज़ अगर पकड़ लेंगे तो आपको क्वेश्चन बनाने में किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। तो हमारा चैनल पर हर एक टाइप का दो दो प्रॉब्लम है, आप उसको जरूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में हमने ऐड कर दिया है। उसके बाद जो matrix determinant, permutation and combination, binomial theorem है, ये सारा वीडियो जो है आपको प्लेलिस्ट में ऐड किया गया है, आप जरूर से जरूर देखिएगा। तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।